Welcome to Study Watch. The treasure within, अंदर का खजाना। ठीक है, ट्रेजर का मतलब क्या है, जैसा हम जानते हैं खजाना, ठीक, और विदिन का मतलब क्या होता है, अंदर का, ठीक है, या फिर भीतरी, ठीक, भीतरी खजाना या फिर अंदर का खजाना। ये चैप्टर एनसीईआरटी के क्लास एट की इंग्लिश की बुक It So Happened का ये चैप्टर नंबर फोर है। इसके पहले की वीडियोस बना दी गई है, उसे आप देख सकते हैं। It So Happened और हनी ड्यू ये जो बुक है, इसके सारे चैप्टर्स की वीडियो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, वहाँ पर जाकर के आप देख सकते हैं। ये चैप्टर नंबर फोर है, इसके आने वाली भी जो वीडियोस होंगी वो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी। और हमारे चैनल पर क्लास वन से लेकर के अभी तक क्लास एट तक का एक्सप्लेनेशन चल रहा है। इन सारे क्लासेस की प्लेलिस्ट है, उसमें जाकर के आप देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन में क्या है The Treasure Within में। ठीक, तो ट्रेजर विदिन एक इंटरव्यू पर आधारित ये पूरा चैप्टर है, जिसमें एक जर्नलिस्ट होती हैं मिस बेला राजा, और जिनका इंटरव्यू लिया जाता है वो होते हैं हफीज़ कॉन्ट्रैक्टर। उनको बचपन में पढ़ना उतना अच्छा नहीं लगता था, लेकिन वो आगे चल के अपनी ज़िंदगी में एक बहुत ही अच्छे आर्किटेक्ट बन जाते हैं, जाने माने आर्किटेक्ट बन जाते हैं। तो कैसे ये होता है, इसी के बारे में हम इस चैप्टर में लाइन बाय लाइन पढ़ेंगे। ठीक, चलिए शुरू करते हैं। बिफोर you read, आप पढ़ें इससे पहले, आप पढ़ें इससे पहले कुछ चीज़ें जान लीजिए चैप्टर के बारे में। Every child is a potential achiever, हर एक बच्चा एक पोटेंशियल अचीवर होता है, यानी उसके अंदर अचीव करने की बहुत क्षमता होती है। एंड और is different, और अलग होता है, from other children in her his style of learning, और वो अपने सीखने के तरीके में दूसरे बच्चों से अलग होता है। ठीक है, स्टाइल ऑफ लर्निंग का क्या मतलब है, सीखने का तरीका। ठीक है, डिफरेंट फ्रॉम अदर चिल्ड्रन, दूसरे बच्चों से अलग होता है। ठीक है, उसका सीखने का तरीका दूसरे बच्चों से अलग होता है। एंड और एरिया ऑफ इंटरेस्ट, और उसका एरिया ऑफ इंटरेस्ट जो उसका रुचि है उसकी फील्ड भी अलग होती है, उसका भी क्षेत्र अलग होता है। ठीक है, तो हर एक बच्चा वो पोटेंशियल अचीवर होता है, उसके अंदर अचीव करने की क्षमता होती है, लेकिन क्या होता है कि उनका अलग-अलग सीखने का तरीका होता है और उनका अलग-अलग इंटरेस्ट होता है। ठीक, Read the interview that follows, पढ़िए उस इंटरव्यू को जो नीचे दिया गया है, जो अभी आगे है। It is based on a conversation, ये कन्वर्सेशन पर, ये बातचीत पर आधारित है। It is based on, ये आधारित है अ कन्वर्सेशन, एक बातचीत पर। ठीक है, ये एक बातचीत पर आधारित है किसके, between Miss Bela Raja, Miss Bela Raja के बीच, जो क्या है, एडिटर ऑफ स्पर्श, जो स्पर्श की संपादक है, अ न्यूज़ लेटर, जो एक तरह का न्यूज़ लेटर है, फ्रॉम रिसोर्स सेंटर, जो कहाँ से छपता है, रिसोर्स सेंटर से छपता है, The Valley School Bangalore, Valley School Bangalore से, ठीक है। जो मिस बेला है वो वैली स्कूल बैंगलोर में एक रिसोर्स सेंटर है, वहाँ एक न्यूज़ लेटर चलता है जिसका नाम है स्पर्श, वो उसकी संपादक हैं। और दूसरे कौन है जिसके बीच में इंटरव्यू होता है? एंड मिस्टर हफीज़ कॉन्ट्रैक्टर, और हफीज़ कॉन्ट्रैक्टर के बीच में one of India's leading architect, जो भारत के प्रमुख आर्किटेक्ट में से एक हैं, ठीक है। लीडिंग का मतलब यहाँ पर क्या है, हम कह सकते हैं प्रमुख, ठीक, मेजर, जाने माने, वो एक आर्किटेक्ट है। तो हमने देखा कि हर एक बच्चा जो है उसके अंदर उपलब्धि प्राप्त करने की क्षमता होती है, लेकिन उसका सीखने का तरीका और रुचि के क्षेत्र अलग-अलग होते हैं। ये जो इंटरव्यू है ये बातचीत पर आधारित है मिस बेला राजा के और मिस्टर हफीज़ कॉन्ट्रैक्टर के, ठीक है, जो कि एक आर्किटेक्ट हैं, ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं Part 1, ठीक है, ये है part 1। Hafeez Contractor was an unhappy school boy. Hafeez Contractor, Hafeez Contractor एक दुखी स्कूल वाले लड़के थे, यानी स्कूल जाने वाले वो एक दुखी लड़के थे। अनहैप्पी का मतलब क्या है? नाखुश। वो एक नाखुश बच्चे थे जब वो स्कूल जाते थे, ठीक। ही लव्ड डूइंग थिंग्स, उन्हें चीज़ों को करना पसंद था, बट लेकिन डिटेस्टेड मैकेनिकल लर्निंग, लेकिन उन्हें नफरत थी, वो पसंद नहीं करते थे मैकेनिकल लर्निंग को, ठीक है। यानी मैकेनिकल लर्निंग का मतलब क्या है यहाँ पर, जिस तरह से हम कह सकते हैं यांत्रिक शिक्षा, जैसे एक पैटर्न बन जाए और उसी को फॉलो किया जाए तो उसको हम कह सकते हैं कि मैकेनिकल लर्निंग। तो उन्हें चीज़ें करना तो पसंद थी, लेकिन उन्हें मैकेनिकल लर्निंग से नफरत थी, वो इसे पसंद नहीं करते थे। Mathematics gave him the shiver, और जो मैथमेटिक्स जो गणित थी उन्हें कपकपी आ जाती थी, ठीक है। गेव हिम द शिवर्स का मतलब क्या है, वो उन्हें कपकपा देती थी, उससे वो डर जाते थे, बहुत ज़्यादा घबरा जाते थे। किससे? मैथमेटिक्स से। What his principal once said to him, जो एक बार उनके प्रिंसिपल ने उनसे कहा, इन्फ्लुएंस्ड हिम डीपली, उन्हें काफ़ी प्रभावित किया। एक बार उनके प्रिंसिपल ने उनसे कुछ कहा जिसका प्रभाव उनके ऊपर बहुत गहराई से पड़ा, ठीक है। इन्फ्लुएंस का मतलब प्रभाव पड़ा, डीपली का मतलब वेरी मच, उन्हें बहुत उसका प्रभाव पड़ा जो उनके प्रिंसिपल ने कहा, ठीक। चलिए आगे देखते हैं। एच सी, एच सी का मतलब क्या है? Hafeez Contractor. I use to have this terrible nightmare, मुझे ये डरावने सपने आते थे, ठीक है। टेरिबल नाइटमेयर का मतलब क्या है? डरावने सपने। आई यूज टू हैव, मुझे हुआ करते थे, यानी मुझे आते थे। ओनली नाउ, अभी ही बस, over the last 4 to 5 years, पिछले 4-5 सालों से, it seems to have disappeared, लगता है कि ये गायब हो गया है, अब ये नहीं आता है, ठीक। तो I use to have this terrible nightmare, मुझे डरावने सपने आया करते थे, अभी ये पिछले 4-5 सालों से ही ये आना बंद हुए हैं, अब ये नहीं आ रहे हैं, ठीक है। It seem to have disappeared का मतलब अब नहीं आ रहे हैं। देखते हैं कौन से डरावने सपने थे। B R Bela Raja.
What nightmare are you talking about? आप किस तरह के डरावने सपने की बात कर रहे हैं? And why do you think it has disappeared now? और आपको क्यों लगता है कि ये अब नहीं आते हैं, अब ये डिसअपियर हो गए हैं, आपको क्यों लगता है? तो बेला राजा कहती हैं कि आप किस तरह के डरावने सपने की बात कर रहे हैं और आपको क्यों लगता है कि अब ये गायब हो गए हैं, अब आपको ऐसे सपने नहीं आते हैं। हफीज़ कॉन्ट्रैक्टर, हफीज़ कॉन्ट्रैक्टर कहते हैं, I used to get continuous nightmares, मुझे लगातार डरावने सपने आया करते थे, about appearing for a maths examination, गणित के परीक्षा में बैठने के लिए, मैथ्स के एग्ज़ाम में बैठने के मुझे डरावने सपने लगातार आते रहते थे। वेयर, जहाँ I did not know anything, जहाँ पर मुझे पता नहीं था कि मैं क्या करूँ, जहाँ पर मुझे कुछ भी जानकारी नहीं थी। नाउ अब the psyche must have gotten over it, अब क्या है कि अब मेरा दिमाग, साइकी का मतलब क्या है, mind, must have gotten over it, अब उसने इस पर विजय पाली है, अब ये इसे भूल गया है, ठीक है। अब जा कर के मेरे दिमाग ने इस पर विजय पाली, यानी अब मुझे ये सपने नहीं आते हैं, अब मेरा दिमाग इसे भूल गया है। I don't have to think about education, अब मुझे शिक्षा के बारे में नहीं सोचना है। एंड और there is absolutely no time to get mares, निश्चित ही मेरे पास अब डरावने सपनों का टाइम नहीं है, ठीक है। तो वो कहते हैं कि मुझे लगातार डरावने सपने आया करते थे मैथ के एग्ज़ाम में बैठने के, और अब लगता है कि मेरा दिमाग उससे छुटकारा पा चुका है और अब मेरे पास समय नहीं है कि मैं अब एजुकेशन के बारे में सोचूं या फिर मैं कुछ करूं, ठीक। तो देख लेते हैं, वर्ड मीनिंग देख लेते हैं। नाइटमेयर देखिए, हॉन्टिंग फियर, फ्राइटनिंग ड्रीम, ठीक है, डराने वाला सपना। हॉन्टिंग फियर का मतलब जो डर लगातार मंडराता रहता है उसे हम हॉन्टिंग फियर कहते हैं। साइकी का मतलब देखिए यहाँ पर माइंड या मेंटेलिटी, मानसिकता या फिर माइंड यहाँ पर दिया है जैसा मैंने आपको बताया, ठीक। चलिए आगे देखते हैं। बेला राजा, अब बेला राजा उससे पूछती हैं, tell us something about your earlier memories in school. Tell us something, कुछ बताइए, अबाउट योर अर्लियर मेमोरीज, पहले की याददाश्त के बारे में, पहली यादों के बारे में, इन स्कूल, स्कूल के, स्कूल के पहले यादों के बारे में आप मुझे बताइए कि आपको क्या याद है, स्कूल डेज में आप क्या करते थे उसे बताइए। हफीज़ कॉन्ट्रैक्टर, हफीज़ कहते हैं, in the first and the second year, पहले साल और दूसरे साल में, I was a good student, मैं एक अच्छा विद्यार्थी था, मैं एक अच्छा स्टूडेंट था। After I reach the third standard, third standard में पहुंचने के बाद आई सिंपली लॉस्ट इंटरेस्ट, मेरा इंटरेस्ट ख़त्म हो गया। आई सिंपली लॉस्ट इंटरेस्ट का मतलब क्या है, मेरी रुचि ख़त्म हो गई, मेरा इंटरेस्ट ख़त्म हो गया। एंड और I never studied, फिर मैंने पढ़ना बंद कर दिया, फिर उसके बाद मैंने कभी पढ़ाई नहीं की।
I used to be interested in games, मैं खेलों में रुचि लिया करता था, मेरा इंटरेस्ट गेम्स में हुआ करता था। रनिंग अराउंड, चारों तरफ दौड़ने में, प्लेइंग जोक्स, मजाक करने में, एंड प्रैंक्स और प्रैंक्स करने में, ठीक है, प्रैक्टिकल जोक को हम प्रैंक कहते हैं, तो जोक्स करने में, मजाक करने में, ऑन अदर्स, दूसरों पर, दूसरों पर मजाक करना, उन्हें किसी बात से उनका मजाक उड़ाना, तो इसी तरह की चीज़ों में मैं लगा रहता था। मुझे खेलना पसंद था, चारों तरफ दौड़ना पसंद था और मजाक करना पसंद था। I would copy in class, मैं नकल किया करता था। During exam times, exams time से परीक्षा के समय में मैं नकल कर लिया करता था। I would try to get hold of the examination paper, मैं एग्जामिनेशन पेपर को ले लिया करता था। I would try to get hold of the examination paper का मतलब क्या है, मैं कोशिश करता था कि मुझे वो एग्जामिनेशन पेपर मिल जाए। दैट हैड बीन प्रिपेयर्ड, जिसे बनाया गया था, जो प्रिपेयर किया गया था, एंड स्टडी इट, और मैं इसे पढ़ लेता था। मैं क्वेश्चन पेपर कोशिश करता था मुझे मिल जाए और मैं इसे पढ़ लेता था। एज, क्योंकि I could not remember things, मैं उन चीज़ों को याद नहीं कर पाता था। That had been taught to me in class, जो मुझे कक्षा में पढ़ाई जाती थी, जो मुझे क्लास में चीज़ें पढ़ाई जाती थी उसे मैं याद नहीं कर पाता था। मैं कोशिश करता था कि मुझे एग्जामिनेशन पेपर मिल जाए और मैं उसको तैयार कर लूँ, यानी मैं अपनी कॉपी कर लूँ, इसको, इसकी कॉपी बना लूँ, नकल बना लूँ और मैं उसको पढ़ करके पास हो जाता था, कॉपी करके मैं पास हो जाता था। हाउएवर, फिर भी, लेटर, बाद में, one sentence spoken to me by my principal, लेकिन बाद में वन सेंटेंस, एक वाक्य, स्पोकिंग टू मी, जो मुझे बोला गया, बाय माई प्रिंसिपल, मेरे प्रिंसिपल द्वारा, मेरे प्रधानाचार्य द्वारा, चेंज माई लाइफ, मेरे जीवन को इसने बदल दिया, मेरी ज़िंदगी को बदल दिया। लेकिन बाद में क्या हुआ, एक वाक्य जो मेरी प्रिंसिपल ने मुझे बोला उससे मेरी ज़िंदगी बदल गई। When I approach my eleventh standard, जब मैं अपने ग्यारहवें स्टैंडर्ड में पहुंचा, जब मैं ग्यारहवीं क्लास में पहुंचा, अप्रोच का मतलब क्या है, पहुंचा। The principal called me and said, principal ने मुझे बुलाया और कहा, लुक हियर, देखो, सन, बेटे, देखो बेटे, I have been seeing you from day one, मैं तुम्हें शुरू से देखती आ रही हूँ, मैं तुम्हें पहले दिन से देखती आ रही हूँ। You are a good student, तुम एक अच्छे विद्यार्थी हो, तुम एक अच्छे स्टूडेंट हो, बट लेकिन यू नेवर स्टडीड, लेकिन तुमने कभी भी पढ़ाई नहीं की। I have taken care of you till today, अभी तक, आज तक मैंने तुम्हारी देखभाल की, तुम्हारी देखरेख की। नाउ, अब, I can no longer take care of you, लेकिन अब मैं तुम्हारी देखभाल नहीं कर सकती। So you do it yourself, इसलिए तुम अब अपना देखभाल खुद करो, अपनी देखभाल तुम खुद करो। अभी तक मैं तुम्हारी देखभाल करती आई थी, लेकिन अब तुम्हें अपनी देखभाल अपने से करनी होगी, ठीक, ये उनकी प्रिंसिपल ने उनसे कहा।
He talked to me for five minutes, उन्होंने मुझसे पाँच मिनट तक बात की। You don't have your father, तुम्हारे पिताजी नहीं हैं। Your mother has worked so hard to bring you up, तुम्हारी माता ने इतनी मेहनत की है तुम्हें पालने पोसने में, ठीक है। योर मदर, तुम्हारी माता ने हैज़ वर्कड सो हार्ड, इतनी कड़ी मेहनत की है, टू ब्रिंग यू अप, तुम्हें पालने पोसने में। एंड और paid all your fees all these years, और इतने सालों तक उन्होंने तुम्हारी फ़ीस अदा की है, उन्होंने तुम्हारी फ़ीस भरी है। बट लेकिन you have only played games, लेकिन तुमने सिर्फ खेल ही खेला है, तुम सिर्फ खेले ही, तुमने कुछ और नहीं किया। नाउ अब you should rise to the occasion, अब तुम्हें मौके का फ़ायदा उठाना चाहिए। राइज टू द ओकेजन का मतलब क्या है? मौके का फ़ायदा उठाना। तो now you should rise to the occasion, लेकिन अब तुम्हें मौके का फ़ायदा उठाना चाहिए एंड स्टडी, और पढ़ना चाहिए, ठीक। तो इस तरह से हम देखते हैं कि एक दिन हफीज़ को उनकी प्रिंसिपल बुलाती हैं और कहती हैं कि अभी तक मैंने तुम्हारा ख्याल रखा, लेकिन अब तुम्हें अपना ख्याल खुद से रखना होगा। तुम्हारे पिताजी नहीं हैं, तुम्हारी माता ने तुम्हें पालने पोसने के लिए बहुत मेहनत की है, फीस भरी है, ठीक, लेकिन तुमने पढ़ाई नहीं की, तुमने सिर्फ खेला है, लेकिन अब तुम्हें मौके का फ़ायदा उठाना चाहिए और पढ़ना चाहिए, ठीक। चलिए आगे देखते हैं। I used to be very good sportsman, मैं एक बहुत अच्छा खिलाड़ी हुआ करता था, मैं खेलों का अच्छा खिलाड़ी हुआ करता था। I had been the senior champion for so many years, I have been senior champion, मैं सीनियर चैंपियन रहा था फॉर सो मेनी ईयर्स, कई सालों तक। एंड और I also was the cricket captain, और मैं क्रिकेट का कैप्टन भी रहा था। I used to play every game, मैं हर तरह के खेल खेलता था, मैं हर खेल खेलता था। बट दैट ईयर, लेकिन उस साल I did not step out on to the field, लेकिन उस साल मैंने फील्ड पर, मैंने मैदान पर कदम नहीं रखा। यानी जिस साल उनकी प्रिंसिपल ने उन्हें चेताया था उस साल उन्होंने मैदान पर कदम भी नहीं रखा था। I would go for prayers, मैं प्रेयर के लिए जाता, मैं प्रार्थना के लिए जाता, मैं नमाज के लिए जाता, ठीक है। प्रेयर्स का मतलब क्या है यहाँ पर, हम कह सकते हैं पूजा के लिए जाना, नमाज के लिए जाना, ठीक है। तो मैं सिर्फ नमाज के लिए जाता। एंड और all I would do was eat and study, मैं सिर्फ क्या करता, मैं सिर्फ खाता और पढ़ता, ठीक। तो मैं सिर्फ क्या करता, मैं सिर्फ जाता प्रेयर करने, प्रार्थना करने जाता, मैं खाता और पढ़ता, यही तीन काम मैं करता था। I normally use to copy and pass, मैं अक्सर नकल करता और पास हो जाता। नॉर्मली का मतलब क्या है, सामान्य रूप से, अक्सर, मैं अक्सर क्या करता, नकल करता और पास हो जाता। बट लेकिन आई रियलाइज दैट, लेकिन मुझे एहसास हुआ कि, मैंने एहसास किया कि once I was in SSC, जब मैं सीनियर सेकेंडरी में पहुंच जाऊंगा, I could not do that, मैं नकल नहीं कर सकता, ठीक। जब मैं एसएससी में पहुंच जाऊंगा तो मैं अब ऐसा नहीं कर पाऊंगा, मैं कॉपी नहीं कर पाऊंगा, ये बात मुझे पता थी।
When I got a second class 50%, जब मेरा, जब मैं सेकेंड क्लास पास हुआ, मेरा नंबर द्वितीय श्रेणी का आया, सेकेंड क्लास का आया 50%, जब मेरा नंबर 50% आया, in my S S C, S S C में माई प्रिंसिपल सेड, मेरी प्रिंसिपल ने कहा, सन बेटे, consider yourself as having got a distinction, मानो कि तुम्हें डिस्टिंक्शन मिला हो। ठीक है बेटा, जो तुम्हें 50% मिला है तुम समझो कि तुमको डिस्टिंक्शन मिल गया। This is my memory of my school days, यही मेरी याददाश्त है मेरे स्कूल के दिनों की। ठीक, वो कहते हैं दिस इज़ माई मेमोरी, ये मेरी याददाश्त है ऑफ माई स्कूल डेज, मेरे स्कूल के दिनों की, मेरे स्कूल के दिनों की यही याददाश्त है। I did lots of other things, मैंने बहुत सी दूसरी चीज़ें की। सी देखिए, as far as my things are concern, जहाँ तक मेरी चीज़ों का सवाल है, आई कांट रिमेंबर, मैं याद नहीं कर सकता, मतलब मुझे चीज़ें याद नहीं होती हैं। I forget things very easily, मैं बहुत आसानी से भूल जाता हूँ, मैं चीज़ें बहुत आसानी से भूल जाता हूँ। वेरी ईजिली का मतलब क्या है, बहुत आसानी से, फॉरगेट थिंग्स, चीज़ों को भूल जाता हूँ। टू रिमेंबर, याद रखने के लिए, I have to see things as a photograph, याद रखने के लिए मुझे क्या करना पड़ता है, I have to see things, मुझे चीज़ों को देखना पड़ता है एज अ फोटोग्राफ, एक फोटोग्राफ की तरह मुझे चीज़ों को फोटोग्राफ की तरह देखना पड़ता है अगर मैं उन्हें याद करना चाहता हूँ तो। ठीक, आई रीड अ बुक, अगर मैं एक किताब पढ़ता हूँ, एंड और I can remember the matter, मैं उसकी बातों को याद रख सकता हूँ एज अ फोटोग्राफ, एक फ़ोटोग्राफ की तरह। अगर मैं किताब पढ़ूँ तो मैं उसे एक फ़ोटोग्राफ की तरह याद कर सकता हूँ, बट लेकिन नॉट थ्रू माई माइंड, लेकिन मैं अपने दिमाग से नहीं, मैं उसे याद करके नहीं कर सकता, मैं उसे एक फ़ोटोग्राफ की तरह देख करके उसे अपने दिमाग में रख सकता हूँ। That is how it works, यही तरीका है मेरे काम करने का, यही चीज़ है जो मेरे लिए काम करती है। किसी चीज़ को फोटोग्राफ की तरह देखना ही मुझे समझ में आता है, मैं चीज़ों को याद नहीं कर पाता हूँ। बी आर बेला राजा कहती हैं, when you were in school, जब आप स्कूल में थे, एंड और you were doing badly, जब आप ख़राब कर रहे थे, यानी आपका प्रदर्शन बहुत ख़राब हो रहा था, did the teachers pull you up and how did you feel, तब क्या आपकी टीचर्स आपको पनिश करते थे, आपको सज़ा देते थे, और देते थे तो आपको कैसा लगता था। ठीक है, बेला राजा पूछती हैं कि जब आप स्कूल में थे और आपका प्रदर्शन खराब होता था, यानी आप पढ़ते लिखते तो थे नहीं, तो जब आपकी टीचर्स आपको पनिश करती थी तो आपको कैसा लगता था। हफीज़ कॉन्ट्रैक्टर कहते हैं, I never felt anything on being pulled up, सज़ा पाने पर, दंडित होने पर मैंने कभी भी कुछ महसूस नहीं किया। I use to be so interested in playing, मैं खेलने में इतना रुचि रखता था, मुझे खेलना इतना पसंद था।
I would receive a caning every week, मुझे हर हफ्ते मुझे मार पड़ती थी। कैनिंग का मतलब क्या है? डंडे पड़ना। मुझे हर हफ्ते मुझे मार पड़ती थी। मैं इसे भूल जाता था क्योंकि मैं खेलने में बहुत ही इंटरेस्ट रखता था, मुझे खेलने के सिवा और कुछ याद नहीं रहता था। B R Bela Raja, when you knew that, जब आपको ये पता चला कि you had incurred the wrath of your teacher, कि आपकी टीचर बहुत ज़्यादा आपसे गुस्सा है, by not doing your homework, आपका होमवर्क ना करने की वजह से, और बाय बिहेविंग बैडली, या फिर ख़राब व्यवहार करने की वजह से, व्हेन यू न्यू, जब आपको ये पता चलता, you would get a caning, आपको मार पड़ती, what was the state of your mind, तो आपके दिमाग की स्थिति क्या होती। ठीक है, तो बेला राजा उनसे सवाल पूछती हैं, वो कहती हैं कि, कि जब आपको ये पता हो जाता कि अब आपकी टीचर आपके ऊपर बहुत गुस्सा है, यानी incurred the wrath of your teacher का मतलब क्या है, अब आपको अपने टीचर का गुस्सा झेलना है क्योंकि आपने होमवर्क नहीं किया है या फिर आपने कोई गलत व्यवहार किया है, दुर्व्यवहार किया है, तो, तो क्या लगता था व्हेन यू न्यू, जब आपको पता चल जाए कि अब आपको मार पड़ने वाली है, तो what was the state of your mind, आपके मानसिक दशा क्या होती थी। हफीज कॉन्ट्रैक्टर कहते हैं स्टेट ऑफ माइंड, किस तरह की मानसिक दशा, just lift up the hand, सिर्फ हाथ को उठाइए, एंड और दे वुड केन यू, वो आपको मारते, यानी वो आपके हाथों पर डंडे बरसाते, बस। इट वुड हर्ट बैडली, बहुत ज़ोर की चोट लगती, इससे बहुत तेज़ चोट लगती। एंड देन, और फिर I would have to forget about it, और मुझे इसके बारे में भूलना पड़ता। बिकॉज, क्योंकि I would want to go and play, क्योंकि मैं बाहर जाना चाहता और खेलता। ठीक है, क्योंकि उन्हें मार पड़ती तो वो आराम से मार खा लेते और वो बिल्कुल तैयार रहते कि बस अब बाहर जा कर के सिर्फ खेलना ही है, उन्हें कोई टेंशन खास नहीं थी। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। बी आर बेला राजा पूछती हैं, you never felt insecure और थ्रीटेंड, क्या कभी आपने असुरक्षित या फिर खुद को खतरे में पाया, क्या कभी आपने अपने आप को असुरक्षित या फिर खतरे में पाया, उन्होंने ये पूछा। एच सी हफीज कॉन्ट्रैक्टर कहते हैं, I was just interested in playing and nothing else, मैं सिर्फ खेलने में मेरा इंटरेस्ट था और किसी चीज़ में नहीं। ठीक है, आई वॉज जस्ट इंटरेस्टेड, मैं सिर्फ रुचि रखता था इन प्लेइंग, खेलने में, एंड नथिंग एल्स, और किसी और चीज़ में नहीं। I was most interested in funny pranks, और मैं बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड था फनी प्रैंक्स में, प्रैक्टिकल जोक्स में मुझे बहुत मज़ा आता था। वन डे, एक दिन, I did not want to study, एक दिन मैं पढ़ना नहीं चाहता था। So I created a distraction, इसलिए मैंने एक डिस्ट्रैक्शन क्रिएट किया, मैंने इसे दूसरी तरफ ले जाना चाहा। फॉर वन वोल आवर, एक घंटे तक, पूरे एक घंटे, वी प्लेड चोर पुलिस, हमने चोर पुलिस खेला। ठीक है, एक दिन क्या हुआ कि मेरा ऐसा पढ़ने का नहीं हो रहा था मन, मैं पढ़ना नहीं चाहता था, तो मैंने पूरे एक घंटे तक चोर पुलिस खेला।
एवरी सैटरडे, हर शनिवार को, we were allowed to go into town, हमें कस्बे में जाने की इजाज़त थी, या फिर हम ये कहें कि हमें कस्बे में जाने दिया जाता था, टू सी अ मूवी, एक मूवी देखने के लिए, यानी हर सैटरडे को हमें पिक्चर देखने की इजाज़त थी। सो, इसलिए व्हाट आई वुड डू, मैं क्या करता, was to have no lunch, lunch ना करता, and collect money from forty to fifty students, चालीस पचास छात्रों से मैं पैसे इकट्ठे कर लेता, एंड रन, और भाग जाता, एंड बाई द टिकट्स, और टिकट्स खरीद लाता। ऑन माई वे बैक, वापस आते, I would eat to my heart's content, और मैं अपने जी भर करके खाता। तो ये हर सैटरडे को क्या होता, इन्हें फिल्म देखने की इजाज़त थी, ये जाते वहाँ पर, तो ये क्या करते, उस दिन ये लंच ना करते, ये चालीस पचास बच्चों से टिकट के पैसे ले लेते और वापस आते वक्त वो खूब जी भर के खाते। ठीक। I used to be the leader of a gang, मैं गिरोह का नेता हुआ करता। ठीक है, लीडर का मतलब यहाँ क्या है, नेता, गैंग का मतलब क्या है, गिरोह। ठीक है, मैं गिरोह का नेता हुआ करता। We would have gang fights and plan strategies, हमारी गैंग फाइट्स होती, गिरोह के हमारे झगड़े हुआ करते, एंड प्लान स्ट्रेटजीज, और हम इसकी रणनीति बनाया करते। These things used to interest me, इन सब चीज़ों में मुझे बड़ा मज़ा आता, मोर देन एनी एकेडमिक्स, पढ़ाई लिखाई से ज़्यादा, किसी पढ़ाई लिखाई से ज़्यादा मुझे इन्हीं सब चीज़ों में मज़ा आता, गैंग फाइट्स करने में, प्लान स्ट्रेटजीज करने में, खाने पीने में और मजाक करने में मुझे यही सब बहुत अच्छा लगता। ठीक है, तो चलिए देख लेते हैं वर्ड मीनिंग में क्या है। कैनिंग, पनिशमेंट, जैसे मैंने आपको बताया, डंडे मारना, बीटिंग, पिटाई। Incurred the wrath of your teacher, ठीक है, मेड योर टीचर फ्यूरियस, देखिए अपने टीचर्स को जो आपने गुस्सा दिला दिया है। डिस्ट्रैक्शन, जैसा मैंने आपको बताया कि दूसरी तरफ ले जाना। समथिंग अम्यूजिंग और प्लेजरेबल यहाँ पर दिया हुआ है, इसका मतलब कि कुछ मज़ेदार करने के लिए। चोर police, children's game in which one child thief hides and others policeman try to find them, जैसा हम इससे बहुत अच्छे से वाकिफ़ हैं, हैं इस वर्ड से, चोर पुलिस से, ठीक है, जो बच्चे खेलते हैं चोर पुलिस बन करके। Eat to my heart's content, eat as much as I wanted, इतना खाना जितना मेरा मन करे, यानी जी भर के खाना। ईट माई फील्स, यानी बिल्कुल पेट भर के खाना। स्ट्रेटजीज, स्ट्रेटजीज का मतलब क्या है, मेथड्स ऑफ विनिंग फाइट्स, वो तरीका जिससे लड़ाई जीती जाए, जिसे हम कह सकते हैं रणनीति। ठीक, एकेडमिक्स, एकेडमिक्स और educational matters, books, discussion, debates etcetera. देखिए एकेडमिक्स को हम आम बोलचाल की भाषा में पढ़ाई लिखाई कह सकते हैं। ठीक है, तो चलिए देखते हैं आगे क्या है।
Students used to book my text books for the following year. Students used to book my text books. Students जो छात्र होते वो मेरी टेक्स्ट बुक्स को वो आने वाले साल के लिए पहले से ही वो बुक कर लेते, ठीक है, पहले से वो रिज़र्व कर लेते। यहाँ पर बुक का मतलब क्या है, रिज़र्व। वो पहले से ही मेरी किताबों को वो बुक कर लेते, बिकॉज क्योंकि they were almost brand new, क्योंकि वो बिल्कुल नई ही होती। आई प्रोबेबली ओपन देम, मैं मुश्किल से ही उन्हें खोलता, मैं शायद ही कभी खोलता उन्हें। One day before exam, exam के पहले एक दिन, ठीक है। तो वो कहते हैं कि जो स्टूडेंट्स जो होते वो मेरी बुक्स को पहले ही वो बुक कर लेते कि तुम अपनी किताब मुझे ही देना, क्योंकि उनकी किताब जो थी बिल्कुल नहीं रहती कि वो कभी भी अगर उसको खोलते भी तो वो एग्ज़ाम के, वो परीक्षा के एक दिन पहले ही खोलते, उसके पहले वो कभी भी बुक्स को नहीं खोलते थे, इसलिए उनकी किताबें बिल्कुल नहीं हुआ करती थी। तो इस तरह से हमने देखा हफीज़ कॉन्ट्रैक्टर के ये बचपन के दिन, उनके स्कूल डेज़ के दिन। अगली पार्ट में हम देखेंगे उनकी प्रोफेशनल लाइफ के बारे में, उनके पेशे के बारे में कि वो आर्किटेक्ट कैसे बन गए, ठीक। इस पार्ट में हम यहीं तक देखेंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, आप भी किसी को बताना पढ़ाना चाहते हैं तो शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन भी ज़रूर दबाइएगा। आपके सब्सक्राइब करने से आपको मिलेगी और अच्छी क्वालिटी की वीडियो और हमें मिलेगा हौसला। Thank you.